दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. इन दिनों अपने देश की जो केंद्र की सरकार है और जो कई राज्यों की सरकारें हैं, वो समाज, जनता, गवर्नेंस यानी शासन, उनके जो बड़े-बड़े मसले हैं वो तो हल नहीं कर पा रहे हैं। मसला सरहद का हो, इंटरनेशनल बॉर्डर का, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का, एलओसी का, या यहां तक कि राज्यों के अपने जो की जो अपनी सरहदें हैं, यानी एक स्टेट और दूसरे स्टेट के बीच, एक प्रांत और दूसरे प्रांत के बीच जो सरहद है, जो एक डिवीजन है कि भाई यहां से आपका राज्य है, उसके मसले भी हमारे यहां जीवित हैं अभी तक, उनको लेकर भी बावेला मचता रहता है, हम उनको नहीं हल कर पा रहे हैं। बेरोजगारी, बीमारी, महामारी और बढ़ती हुई महंगाई, इनके जो बड़े मसले हैं हम उनको भी नहीं हल कर पा रहे हैं। लेकिन हम चाहते हैं, यानी हमारी सरकार चाहती है कि वो लोगों के जाति मामलों में, लोगों के व्यक्तिगत, सामुदायिक, सामूहिक मामलों में भी दखलंदाजी सबसे ज्यादा अगर किसी की हो तो समुदाय की अपनी कमेटियों की ना हो, समुदाय के अपने लोगों की ना हो, सरकारों की ज्यादा हो। और इसके लिए दोस्तों तरह-तरह के कदम बढ़ाए जा रहे हैं। अब जैसे उदाहरण के तौर पे मैं आपको बताऊं, अभी महाराष्ट्र की भाजपा और शिवसेना शिंदे गुट की सरकार ने अंतरधर्मी अंतरजातीय शादियों पर नजर रखने के लिए, नजर पर ध्यान रखिएगा, नजर पर आप भी नजर रखिएगा, नजर रखने के लिए कमेटी बनाई है। याद रहे, यह कमेटी ऐसी शादियों को बढ़ावा देने के लिए नहीं बनाई गई है, जहां तक मैं समझता हूं, जो समाज में धर्म और जाति की खाइयां कम करें, ये उन पर नजर रखने के लिए बनाई गई लगती है, जहां पर इंटरफेथ और इंटर कास्ट मैरिजेज जहां हो रहे हैं। अब नजर रखने का मतलब समझा जा सकता है, भाई इस तरह के मसले, इस तरह की शादियों में अगर कोई विवाद होता है, उसके लिए कोर्ट्स बनी हुई हैं, उसके लिए कचहरी है, उसके लिए अदालती कार्रवाई है।
इस कमेटी में सरकार के भी लोग रहेंगे और गैर सरकारी लोग रहेंगे। अब गैर सरकारी लोग में कौन, कैसे लोग रहेंगे? जो कई इलाकों में हम देख चुके हैं, लव जिहाद के नाम पर तरह तरह के लोग एक्टिव हो जाते हैं। अब कौन जाने कि किसको कहाँ बैठा दिया जाए। तो दोस्तों, ये तो एक मैंने नजीर पेश की, लेकिन अभी हमारे सेंट्रल स्तर पर यानी केंद्रीय स्तर पर भी हमारे देश की जो पार्लियामेंट है उसमें राज्यसभा के अंदर एक सांसद किरोड़ी लाल मीणा जी ने राज्यसभा में 9 दिसंबर को एक निजी विधेयक पेश कर Uniform Civil Code यानी समान नागरिक संहिता को लागू कराने के लिए एक कमेटी बनाने का प्रस्ताव दिया है। संपूर्ण विपक्ष ने इस विवादास्पद मसले पर निजी विधायक के विचार का विरोध किया और इसे पेश न किए जाने का राज्यसभा के सभापति महोदय से अनुरोध किया, लेकिन यह ध्वनिमति से पारित हो गया। देश की कई महत्वपूर्ण पॉलिटिकल पार्टीज ने, खासकर विपक्षी दलों ने राज्यसभा में इस मसले पर आपत्ति दर्ज कराई और कहा कि ऐसा नहीं किया जाना चाहिए जो समाज को बांटने वाली कोई स्थिति पैदा हो, जिससे उसमें कांग्रेस पार्टी ने, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी ने, डीएमके ने और भी कई विपक्षी दलों ने एक सुर में ये बात कही, लेकिन उनकी बात नहीं सुनी गई। दोस्तों, कई स्टेट्स जो हैं भारतीय जनता पार्टी शासित, वहां भी समान नागरिक संहिता को लेकर जल्दी जल्दी पहल की जा रही है। ऐसा लग रहा है जैसे कोई, जैसे ही यूनिवर्सल सिविल कोड के लिए कुछ कदम बढ़ा दिया जाएगा या लागू कर दिया जाएगा तो हमारे समाज में सब कुछ ठीक हो जाएगा, समानता आ जाएगी, खुशहाली आ जाएगी, परेशानियां दूर हो जाएंगी, महंगाई खत्म हो जाएगी, रोजगार सबको मिलने लगेगा। कुछ इस तरह के लड्डू बांटने वाली सोच जो है लोगों के बीच में जाहिर की जा रही है, जैसे कोई बहुत बड़ी बात हो रही हो। कई ऐसे स्टेट्स हैं जहां अभी इसकी पहल नहीं हुई है, वहां भी तैयारी की जा रही है। लेकिन इसका जो विधायी पक्ष है, जो इसका कानूनी पक्ष है, उस पर दोस्तों देश के लॉ कमीशन ने, विधि आयोग ने, उसने अपनी रिपोर्ट में साफ शब्दों में कहा था, और मैं अगर विधि आयोग की रिपोर्ट को, उसके कंसल्टेशन पेपर को उद्धृत करूं, ये 21वां विधि आयोग था, 2018 की बात है, ये नहीं कि किसी और सरकार के दौरान, इसी सरकार के दौरान विधि आयोग के जो चेयरमैन उस समय जस्टिस बी एस चौहान साहब, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के अवकाश प्राप्त या सेवानिवृत्त जज हैं, उनकी अगुवाई वाले लॉ कमीशन ने कहा था कि आज के दौर में यूनिवर्सल सिविल कोड को लागू करना न तो जरूरी है और न तो वांछनीय है, ये बात कही थी। लेकिन दोस्तों, हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के एक रिटायर्ड जस्टिस जो देश के विधि आयोग की अध्यक्षता कर रहे हैं, उनकी बात को भी, उनके सुझाव को भी अनसुना किया गया। जब राज्यसभा में विपक्षी नेताओं ने अपनी बात कही तो हमने देखा कि भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं ने यह कहना शुरू किया कि हम तो संविधान के तहत काम करना रहे, कर रहे हैं, ये तो consitution में है। consitution में अगर है, किस रूप में है, इसके बारे में कोई चर्चा नहीं। और बार-बार यह दावा किया गया, यहां तक कि केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल की तरफ से, केंद्रीय मंत्री जो हैं और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, उन्होंने डॉक्टर अंबेडकर का हवाला दिया कि डॉक्टर अंबेडकर ने स्वयं ही UCC को लागू कराने का की हिमायत की थी। दोस्तों, बड़ी अजीब बात है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोगों से लेकर और कुछ कथित कुछ कथित अंबेडकरवादियों तक बड़े जोर जोर से वे कहते रहते हैं कि Ambedkar यूनिवर्सल सिविल कोड को लागू किए जाने के पक्षधर थे। क्या ये बात सही नहीं, सही है? हम ये समझना चाहते हैं और इस पर एक देश में सार्थक चर्चा होनी चाहिए। दोस्तों, ये बात सही नहीं है। हाँ, ये बात सही है कि डॉक्टर अंबेडकर सहित संविधान सभा के ज्यादातर सदस्यों ने इसके डायरेक्टिव प्रिंसिपल में शामिल करने का समर्थन किया था, पर समाज और समुदायों के कंसल्टेशन और सहमति के बगैर इसे सरकारी स्तर पर लागू करने का उन्होंने कभी समर्थन नहीं किया। धार्मिक स्वतंत्रता के मौलिक अधिकार को किसी संहिता द्वारा बाधित करने का औचित्य ही कहां उठता है कि अंबेडकर जैसा विद्वान कानूनविद, इतना बड़ा कानूनी कानूनविद जो हो, वह जबरन उसे लागू करने की बात कहता कहता। दोस्तों, संविधान के खंड तीन में फंडामेंटल राइट्स हैं, अनुच्छेद 12 से 35 तक। खंड चार में directive directive principle of state policy है, यानी नीति निर्देशक सिद्धांत। ये अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक है। इसी में खंड चार ए है जो फंडामेंटल ड्यूटी का है, जिसमें इक्यावन ए भी अनुच्छेद शामिल है। संविधान का अनुच्छेद 44 एक पंक्ति में कहता है एक पंक्ति में सिर्फ एक सेंटेंस है जिसको लेकर भारतीय जनता पार्टी और संघ के लोग लगातार कह रहे हैं कि ये तो संविधान सम्मत है, ये तो संविधान में कहा गया है। वो एक पंक्ति क्या है कि राज्य भारत के समस्त राज्य क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता प्राप्त करने का प्रयास करेगा। और दोस्तों, इससे पहले क्या है, एक अनुच्छेद पहले यानी अनुच्छेद 43 में संविधान कहता है 43 ए में कि राज्य किसी भी उपक्रम के प्रबंधन में कर्मचारियों की हिस्सेदारी तय करने का कदम उठाएगा। और 43 बी क्या कहता है, राज्य सहकारी समितियों की कार्यप्रणाली को लोकतांत्रिक बनाने की कोशिश करेगा, लोकतांत्रिक बनाने की कोशिश करेगा। संविधान उनतालीस बी में क्या कहा गया है, भौतिक संसाधनों पर स्वामित्व और नियंत्रण इस प्रकार का होना चाहिए कि पूरे समाज का भला हो। और दोस्तों 39 सी क्या कहता है, मैं जानबूझकर ये एक अनुच्छेद आपके सामने पढ़ रहा हूं, मैं फिर UCC पर आऊंगा यानी समान नागरिक संहिता पर। उनतालीस सी कहता है कि आर्थिक व्यवस्था का संचालन इस प्रकार होना चाहिए कि धन दौलत और उत्पादन के साधनों का सर्वसाधारण के लिए अहितकारी संकेंद्रण न हो। यानी अहितकारी संकेंद्रण का मतलब होता है कि जो समाज के बड़े हिस्से के लिए गड़बड़ हो, नकारात्मक हो, धन का ऐसा कंसंट्रेशन नहीं होना चाहिए। और दोस्तों इक्यावन एच अनुच्छेद हर नागरिक कहता है कि हर नागरिक का कर्तव्य है कि वो संविधान का पालन करे। इसके एच उपबंध में एच उसमें कहा गया है कि वैज्ञानिक मिजाज यानी साइंटिफिक टेम्पर, मानववाद, ज्ञानार्जन और सुधार की भावना का विकास हो। ये सब फंडामेंटल ड्यूटी का खंड है। अब मेरा कहना है दोस्तों कि उसी संविधान में ये सारी चीजें कही गई हैं, फंडामेंटल ड्यूटी में कही गई हैं कुछ चीजें, और कुछ राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में कहा गया है। लेकिन हमारी सरकारों को, राज्यों की हो और हमारे देश की केंद्र सरकार को, इसकी कोई चिंता नहीं है कि वो अनुच्छेद कैसे एग्जीक्यूट किए जाएं, जिन पर समाज के किसी भी हिस्से में कोई डिस्प्यूट नहीं है। कौन नहीं चाह, चाहता है कि धन का संकेंद्रण न हो? कौन नहीं चाहता? सभी चाहते हैं कि धन दौलत का संकेंद्रण न हो, कुछ ही हाथों में धन दौलत न रहे। कौन नहीं चाहता कि जो हमारे उपक्रम हैं, जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं, उन पर एक ही तरह के लोगों का कब्जा न हो जाए, वही लोग उसकी ओनरशिप संभालें और वही उसको नियंत्रित करें। ये कौन, कौन चाहता है इस समाज में? कोई नहीं चाहता। लेकिन जिस पर मैक्सिमम यूनिटी है समाज में, मैक्सिमम यूनिटी, मुट्ठी भर कारपोरेट और मुट्ठी भर बड़े राजनेताओं को छोड़कर पूरे समाज की, उसको तो लागू करने में सरकारों को कोई दिलचस्पी नहीं है। जी हाँ, मैं अनुच्छेद 39 की बात कर रहा हूँ, लेकिन जिसको लेकर समाज में इतना विवाद है उसे डॉक्टर अंबेडकर के नाम पर लागू कराने की जल्दबाजी दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, आज मैं आपके सामने ये रखने जा रहा हूँ कि डॉक्टर अंबेडकर इस बारे में सोचते क्या थे और उन्होंने सोचा ही नहीं, उन्होंने कहा क्या कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। दोस्तों, न्यूज़ क्लिक में ही अभी दो दिन पहले एस एन साहू साहब ने, जो संविधान सभा के एक अच्छे अध्येता हैं, उन्होंने डॉक्टर अंबेडकर को कोट करते हुए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में उनकी डिबेट्स में उनकी जो भागीदारी है उससे उद्धृत करते हुए साफ शब्दों में कहा है कि डॉक्टर अंबेडकर इसको जल्दबाजी में या जबरन लागू करने के बिल्कुल पक्षधर नहीं है। हम इस बारे में आपके, आपको डॉक्टर अंबेडकर का क्या इस पर विचार था, सोच था, जिसको गलत ढंग से आज उद्धृत किया जा रहा है, वो कुछ सेंटेंस मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। दोस्तों, डॉक्टर अंबेडकर ने यह बात सही है कि संविधान में UCC यानी समान नागरिक संहिता, यूनिवर्सल सिविल कोड को, uniform sorry uniform civil code को रखने पर सहमति जताई थी, लेकिन यूनिफॉर्म सिविल कोड को हम सब जानते हैं कि डी डीपीएसपी यानी नीति निर्देशक सिद्धांतों में शामिल किया गया। 23 नवंबर 1948 को डॉक्टर अंबेडकर ने यूनिफॉर्म सिविल कोड पर चर्चा के दौरान ये कहा गया, कहा था कि देश के हर समुदाय, हर नागरिक पर इसे थोपा नहीं जाएगा। अगर यह नीति निर्देशक सिद्धांतों में शामिल किया जा रहा है, इसका यह मतलब नहीं लगाया जाना चाहिए कि इसे हर समुदाय, हर नागरिक पर थोपा जाना है। डॉक्टर अंबेडकर ने फिर यह कहा कि इसका उपयोग पूरी तरह स्वेच्छया होगा। The application of the code may be purely voluntary. ये साफ शब्द हैं डॉक्टर अंबेडकर के। तो डॉक्टर अंबेडकर को गलत ढंग से कोट कर, चाहे वो संसद हो या सड़क हो, मुझे लगता है कि अपना उल्लू सीधा करने में जो लोग लगे हैं वो न तो हमारे संविधान सभा की डिबेट्स के साथ न्याय कर रहे हैं और न डॉक्टर अंबेडकर के विचारों का।
डॉक्टर Ambedkar इसको वॉलंटरी शामिल करने की बात उन्होंने शिद्दत के साथ रेखांकित की और यह भी कहा कि भविष्य में भी कोई सरकार या संसद लोगों को इसके लिए मजबूर नहीं करेगी। दोस्तों, डॉक्टर Ambedkar ने फिर 2 दिसंबर 1948 को एक बहस में यह कहा कि कोई भी सरकार मुस्लिम कम्युनिटी के विद्रोह करने की कीमत पर किसी भी संहिता को लागू नहीं कर सकती। अगर कोई सरकार ऐसा करती है तो वो एक पागल सरकार होगी। अब ये मेरे शब्द नहीं हैं, ये डॉक्टर भीमराव Ambedkar के शब्द हैं, जो भारत की संविधान सभा में बोलते हुए जिन्होंने ये बात कही थी और वो संविधान के ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे। तो ये कुछ पहलू ऐसे हैं जो Uniform Civil Code को लेकर, यानी समान नागरिक संहिता को लेकर बिल्कुल साफ बताते हैं कि मौजूदा सरकार और कुछ राज्य सरकारें और भारतीय जनता पार्टी जिस शिद्दत के साथ नीति निर्देशक सिद्धांतों में शामिल एक लाइन को लेकर अड़ी हुई है और ऐसा लगता है कि उसको लागू कराने पर बिल्कुल आ, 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 वो बिल्कुल कटिबद्ध है, इसके पीछे राजनीतिक कारण है, इसके पीछे सामाजिक ध्रुवीकरण, सामुदायिक ध्रुवीकरण के पहलू ज्यादा महत्वपूर्ण है। आखिर हमारे प्रियम्बुल की बातें, हमारे फंडामेंटल राइट्स की बातें, उनको लागू क्यों नहीं की जा रही हैं? प्रियम्बुल तो समता की बात करता है, सहिष्णुता की बात करता है, भ्रातृत्व की बात करता है, फ्रीडम की बात करता है, सामाजिक न्याय की बात भी फंडामेंटल राइट्स में है। हम उनको छोड़ रहे हैं और नीति निर्देशक सिद्धांतों में आर्टिकल 39 के जो बहुत सारे पहलू हैं उनकी बात छोड़ रहे हैं। अंधाधुंध हमारे सार्वजनिक उपक्रम, हमारे नेचुरल रिसोर्सेज लुटाए जा रहे हैं बड़े उद्योगपतियों को और कारपोरेट समुदाय समूहों को। क्या वो 39 की भावना, आर्टिकल 39 की भावना के बिल्कुल खुल्लम खुल्ला उसका विरोध नहीं करते, उसका उल्लंघन नहीं करते? दोस्तों, इसी विषय पर हमने जाने माने संविधान विशेषज्ञ कनक तिवारी से भी बात की और उनसे पूछा कि आपकी इस पर क्या राय है। उन्होंने जो हमें बताया वो सुनिए।
तब उसमें एक ये मुद्दा आया कि क्या भारत के सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता, सिविल कोड, क्योंकि क्रिमिनल कोड तो हमारा पहले से है, अगर कोई अपराध करेगा तो उसका एक तरह से निराकरण अदालतें करती हैं, सिविल कोड की बात थी, इसको एक तरह से किया जाए, इस पर बहस हुई। इस बहस में किसी महत्वपूर्ण सदस्य ने हिस्सा नहीं लिया। मुसलमानों की तरफ से, मुस्लिम सदस्यों की तरफ से छह सात लोगों ने बहस में हिस्सा लिया। बी पोकर साहब ने, मोहम्मद अली बेग ने, मोहम्मद इस्माइल साहब ने, नजीरुद्दीन अहमद ने और हुसैन इमाम ने।
और हिंदू पक्ष को कहें या कि मुस्लिम पक्ष के खिलाफ जिन्होंने पैरवी की कि इस्लाम के रहते हुए भी और परंपराओं के रहते हुए भी हिंदू कोड या इस्लामिक कोड को अलग करके Uniform Civil Code बनना चाहिए, उसमें मुख्य पैरवी कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी ने और अलादी कृष्णा स्वामी अय्यर ने की। और उन्होंने कहा कि इससे आपको कोई भय की ज़रूरत नहीं है, इसमें कोई आपका नुकसान नहीं होगा, लेकिन इसमें संलिष्ट स्थितियाँ हैं। अगर Uniform Civil Code बनेगा तो जो हिंदू मान्यता है और हिंदू कोड है या पारसी लोगों का जो कोड है या ईसाइयों का जो कोड है, इसका क्या होगा? ऐसी कौन सी चीज़ें हैं कि जिनमें केवल मुस्लिम अधिकारों को प्रभावित करने के लिए इस कोड को लाने की बात की जा रही है, बाकी का नहीं है। जहाँ तक डॉक्टर अंबेडकर का सवाल है, डॉक्टर अंबेडकर ने बहुत ही बहुत ही समझदारी के साथ एक बैलेंस्ड बात कही थी। और उन्होंने ये कहा था, आपने अभी कंसल्टेशन की बात की, मैंने कहा उसमें अंबेडकर ने ये कंसल्टेशन के साथ कंसेंट कहा है कि जिन लोगों के संभावित अधिकारों को आप बदलना चाहते हैं, आपको उनसे सहमति लेनी पड़ेगी, उनको विश्वास में लेना पड़ेगा। और अंबेडकर ने हिंदू मुस्लिम रिश्तों को लेकर जो पूरी संविधान सभा की बैठक में बहस में कहा है, उसको केवल अनुच्छेद चवालीस के संदर्भ में जो दस पाँच वाक्य उन्होंने मुश्किल से कहे, उतना हमको नहीं देखना है। अंबेडकर ने सबसे इंपॉर्टेंट बात कही जब संविधान को इंट्रोड्यूस कर रहे थे कि इस देश के मुसलमान लोगों ने, अल्पसंख्यक लोगों ने अपना भविष्य, अपना भाग्य बहुसंख्यक लोगों पर छोड़ दिया है। और वो बहुसंख्यक जो है, वो न्यूमेरिकल बहुसंख्यक है, वो पॉलिटिकल बहुसंख्यक नहीं कहलाए जा सकते। इस तरह से उनको छोड़ दिया तो इनको चाहिए कि वह अल्पसंख्यकों के अधिकारों का किसी तरह से क्षरण नहीं करें, अल्पीकरण नहीं करें।
तो दोस्तों, आज हमारी चर्चा, हम अपनी चर्चा को यहीं विराम देते हैं। अगली बार फिर किसी ऐसे ही विचारोत्तेजक विषय पर, ज़रूरी विषय पर आपके साथ फिर पेश होंगे। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।